स्वागत है आपका मिस्टर कुलरिया यूट्यूब चैनल में आए हम आपको बताते हैं बढ़ई के औजारों के नाम कार्पंट्री टूल्स इन हिंदी कार्पेंट्री का कार्य करने वाले को कार्पेंट्र या बढ़ई कहा जाता है अभियांत्री की क्षेत्र में कार्पेंट्री व्यवसाई का विशेश महत्तुर है यह कार्खानों एवं व्यक्तिगत जीवन के लिए मुख्य आधार है इस व्यवसाई की सहायता से जिन वस्तूओं को तयार किया जाता है वो सामान्यतिया सभी कारियों में प्रयोग की जाती है इस व्यवसाई के अंतरगत आने वाले विबिन कार्यक शेत्रों के कारण यह व्यवसाई विबिन व्यक्तियों को रोजगार उपलब्ध करवाता है अता देश के और द्योगिक विकास में कारपेंटरी व्यवसाई की महत्वपूर्ण भूमिका है इस व्यवसाय द्वारा निर्मित विभिन उत्पादों का अंतर राष्ट्री इस्तर पर निर्यात किया जाता है जिससे देश के और द्योगिक विकास में व्रिद्धी होती है कारपेंटर भवनों के लिए दर्वाजे, खिर्किया, रोशंदान, अल्मारिया आदी बनाता है तथा घर को सुन्दर बनाने के लिए फनीचर, सास समान आदी तथा दुकानों, होटलों आदी का फनीचर तथा रूप सज्जा का कार्य तथा इंडिस्ट्रीज के लिए सांचों आदी का कार्य भी वही करता है इस तरह कार्पेंटर का देश के विकास में बड़ा महत्वपून योगदान होता है लकडी के औजार अनेक प्रकार के होते हैं, जिसमें से कुछ इस प्रकार है पहला, रंदाई के औजार दूसरा, चोट मारने वाले औजार तीसरा, लकडी को चीरने वाले औजार चोथा, लकडी मापने वाले औजार पांचवा, निशान लगाने वाले औजार छथा, जांच करने वाले औजार साथवा, लकडी चीलने वाले औजार आठवा, कसने पकरने वाले औजार 9. सुराक करने वाले ओजार 10. रेतने वाले ओजार 11. मिले जुले ओजार 12. निजी सुरक शात्मक ओजार 13. पोर्टेबल पावर टूल्स मशीन और अंतिम में कील 12. आपने इन ओजारों को नाम सहित देखा और समझा होगा जिससे आपको इन ओजारों को पहचाने में आसानी होगी 12. तो दोस्तों यह थे लकडी के काम में प्रयोग होने वाले ओजार 12. मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा मिलते हैं अगले वीडियो के साथ आपने अपना कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार धन्यवाद दोस्तों